प्रिय छात्रों, आज हम बीए पार्ट सेकंड के Paper सेकंड के टॉपिक सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार के बारे में अध्ययन करेंगे। मैं doctor Suchita Verma, assistant professor Political Science. Bharat के सर्वोच्च न्यायालय को व्यापक क्षेत्राधिकार प्राप्त है। यहाँ तक कि विश्व के अन्य किसी भी न्यायालय को क्षेत्राधिकार शायद ही इतना व्यापक हो। इसके क्षेत्राधिकार का अध्ययन तीन रूपों में किया जा सकता है। पहला प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, दूसरा अपीलीय क्षेत्राधिकार और तीसरा परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार को दो वर्गों में रखा जा सकता है। पहला प्रारंभिक एकमेव क्षेत्राधिकार। दुर्गादास बसु का कहना है कि यद्यपि हमारा संविधान एक संधि या समझौते के रूप में नहीं है, फिर भी संघ तथा राज्यों के बीच व्यवस्थापिका तथा कार्यपालिका संबंधी अधिकारों का विभाजन किया गया है। अतः अनुच्छेद 131 संघ तथा राज्यों या राज्यों के बीच न्यायिक विवादों के निर्णय का प्रारंभिक और एकमेव क्षेत्राधिकार सर्वोच्च न्यायालय को सौंपता है। सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक एकमेव क्षेत्राधिकार के अंतर्गत निम्नलिखित विषय आते हैं। पहला, भारत सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवाद। दूसरा, भारत सरकार, राज्य या कई राज्यों तथा एक या अधिक राज्यों के बीच के विवाद। तीसरा, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच के विवाद जिनमें ऐसा कोई प्रश्न अंतर्निहित हो जिस पर किसी वैध अधिकार का अस्तित्व या विस्तार निर्भर हो। सर्वोच्च न्यायालय को केवल संघ सरकार तथा राज्य सरकारों के पारस्परिक विवादों के संबंध में प्रारंभिक एकमेव क्षेत्राधिकार प्राप्त है, अर्थात उपर्युक्त विवाद केवल सर्वोच्च न्यायालय में ही उपस्थित किए जा सकते हैं। दूसरा है समवर्ती प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों को लागू करने के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय के साथ साथ उच्च न्यायालय को भी अधिकार प्रदान किया है। सर्वोच्च न्यायालय के अनुच्छेद बत्तीस एक द्वारा विशेष रूप से सर्वोच्च न्यायालय को उत्तरदायी ठहराया गया है कि वह मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए समुचित कार्रवाई करे। इस प्रकार मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय किसी के द्वारा भी आवश्यक कार्रवाई की जा सकती है। दूसरा है अपीलीय क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय को प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के साथ साथ संविधान ने अपीलीय क्षेत्राधिकार भी प्रदान किया है। उसे समस्त राज्यों के उच्च न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार प्राप्त है। सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार को निम्नलिखित चार वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है संवैधानिक।
संविधान के अनुच्छेद 132 के अनुसार यदि उच्च न्यायालय यह प्रमाणित कर दे कि विवाद में संविधान की व्याख्या से संबंधित कानून का कोई सारमय प्रश्न अंतर्ग्रस्त है तो उच्च न्यायालय के निर्णय की अपील सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है। यदि राज्य के उच्च न्यायालय ने ऐसा प्रमाण पत्र देना अस्वीकार कर दिया है तो सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार प्राप्त है कि वह ऐसी अपील की अनुमति प्रदान कर सकता है, यदि उसको यह विश्वास है कि उस विषय के संविधान की व्याख्या का कोई महत्वपूर्ण प्रश्न निहित है। निर्वाचन आयोग बनाम वेंकटराव वाले मुकदमे में यह प्रश्न उठाया गया था कि क्या किसी संवैधानिक विषय में अनुच्छेद 132 के अधीन किसी अकेले न्यायाधीश के निर्णय की अपील की जा सकती है अथवा नहीं। उच्च न्यायालय ने इसका उत्तर हाँ में दिया। इसके फलस्वरूप यह न्यायालय संविधान का अंतिम संरक्षक और व्याख्याकार बन गया। दूसरा है दीवानी। इस संबंध में मूल संविधान के अंतर्गत जो व्यवस्था थी उसे उन्नीस सौ बहत्तर के हुए संशोधन, तीसवां संशोधन था ये, इसके द्वारा परिवर्तित कर दिया गया। इसके पूर्व में यह व्यवस्था थी कि उच्च न्यायालय में सर्वोच्च न्यायालय में केवल ऐसे ही दीवानी विवादों की अपील की जा सकती है जिसमें विवादग्रस्त राशि बीस हज़ार रुपये से अधिक हो। इस व्यवस्था के संबंध में विधि आयोग ने अपनी सिफारिश में कहा है कि दीवानी विवादों को सर्वोच्च न्यायालय में अपील के संबंध में धनराशि की जो सीमा है वह हटा दी जानी चाहिए। इस सिफारिश के अनुसार तीसवां संवैधानिक संशोधन किया गया, जिसके द्वारा अनुच्छेद 133 को संशोधित करते हुए अब धनराशि की सीमा हटा दी गई है और यह निश्चित किया गया है कि उच्च न्यायालय में सर्वोच्च न्यायालय के अनुच्छेद 133 को संशोधित करते हुए अब धनराशि की सीमा हटा दी गई है और यह निश्चित किया गया है कि उच्च न्यायालय में सर्वोच्च, उच्च न्यायालय से सर्वोच्च न्यायालय के ऐसे सभी दीवानी विवादों की अपील की जा सकेगी जिसमें उच्च न्यायालय द्वारा यह प्रमाणित कर दिया जाए कि इस विवाद में कानून की व्याख्या से संबंधित सारपूर्ण प्रश्न अंतर्ग्रस्त है। तीसवें संशोधन द्वारा यह व्यवस्था निश्चित रूप से अधिक उचित और तर्कपूर्ण है। तीसरा है फौजदारी। फौजदारी विवादों में उच्च न्यायालय के निर्णय की अपील निम्न परिस्थितियों में सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है। पहला, यदि उच्च न्यायालय ने अपील प्रस्तुत होने पर किसी व्यक्ति की उन्मुक्ति का आदेश रद्द कर दिया, उसे मृत्युदंड दे दिया हो। दूसरा, उच्च न्यायालय ने अधीनस्थ न्यायालय से अभियोग विचारार्थ अपने पास मंगवाकर अभियुक्त को प्राणदंड दे दिया हो। अगर उच्च न्यायालय प्रमाणित कर दे कि विवाद सर्वोच्च न्यायालय द्वारा विचार के योग्य है तो अपील की जा सकती है। चौथा है स्पेशल अपील्स।
विशिष्ट अपीलें। यद्यपि संविधान के अनुच्छेद 132 से 134 में उच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील की व्यवस्था की गई है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे मामले हो सकते हैं जो उपयुक्त श्रेणी में नहीं आते, लेकिन जिनमें सर्वोच्च न्यायालय का हस्तक्षेप आवश्यक हो सकता है। अतः अनुच्छेद 136 द्वारा साधारण कानून से भिन्न अपील संबंधी विशिष्ट अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा गया है। इस अनुच्छेद के द्वारा इस अध्याय के किसी भी उपबंध में होते हुए सर्वोच्च न्यायालय भारत के राज्य क्षेत्र के अंतर्गत किसी भी न्यायालय द्वारा न्यायाधिकरण द्वारा दिए गए किसी भी निर्णय, आज्ञप्ति, निर्धारण, दंड या आदेश करने की अनुमति प्रदान कर सकते हैं। इस संबंध में एकमात्र अपवाद केवल यह है कि सैनिक न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती। सर्वोच्च न्यायालय को यह जो विशिष्ट अपीलीय शक्ति प्रदान की गई है, इसके द्वारा इसका प्रयोग असाधारण परिस्थितियों में किया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय को राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष और प्रधानमंत्री सहित भारतीय संघ के सभी पदाधिकारियों के चुनाव संबंधी विवादों का निर्णय देने का अधिकार भी प्राप्त है। विशेष अदालतों की व्यवस्था और विशेष अदालतों से सर्वोच्च न्यायालय में सीधे अपील की व्यवस्था। राष्ट्रपति ने 13 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को आतंकवादी क्षेत्र अध्यादेश जारी करके केंद्र सरकार को अधिकार दिया है कि वह देश के किसी भी भाग को आतंकवादी प्रभावित क्षेत्र घोषित करके आतंकवादियों पर मुकदमा चलाने के लिए विशेष अदालतें स्थापित कर सकती है। विशेष अदालतें जघन्य अपराधों से संबंधित खास खास मुकदमों की सुनवाई करेगी। इस अध्यादेश या कानून के अंतर्गत गठित की जाने वाली अदालतों की अध्यक्षता संबंधित राज्य सरकार द्वारा निर्देशित जिला और सत्र न्यायाधीश करेंगे। इन अदालतों के निर्णय के खिलाफ सीधे अपील सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है। उच्च न्यायालय संविधान के प्रावधानों के अनुसार विशेष अदालतों का अधीक्षण करेंगे। अपीली क्षेत्राधिकार के दृष्टिकोण से भारत का सर्वोच्च न्यायालय विश्व में सबसे अधिक शक्तिशाली है। संभवतः सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार को लक्ष्य करते हुए 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय के उद्घाटन के अवसर पर भाषण देते हुए एम सी सीतलवाड़ ने कहा था, इस न्यायालय के आदेश 20 लाख वर्ग मील के विस्तृत प्रदेश में लागू होंगे, जिसमें लगभग 30 करोड़ व्यक्ति निवास करते हैं। ये कहना सत्य होगा कि स्वरूप और विस्तार की दृष्टि से इस न्यायालय का क्षेत्राधिकार और शक्तियाँ राष्ट्रमंडल के किसी भी देश के सर्वोच्च न्यायालय तथा संयुक्त राज्य अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यक्षेत्र तथा शक्तियों से अधिक व्यापक हैं। तीसरा है परामर्शी क्षेत्राधिकार।
संविधान ने सर्वोच्च न्यायालय को परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार भी प्रदान किया है। अनुच्छेद एक के अनुसार यदि कभी राष्ट्रपति को प्रतीत हो कि विधि या तथ्य का ऐसा कोई प्रश्न पैदा हुआ है जो सार्वजनिक महत्व का है तो वह उक्त प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांग सकता है। इस न्यायालय पर संवैधानिक दृष्टि से ऐसी बाध्यता नहीं है कि उसे परामर्श देना ही पड़ेगा। अनुच्छेद 143 का खंड दो राष्ट्रपति को अधिकार देता है कि वह संविधान में लागू होने के पूर्व किसी संधि, समझौते आदि के संबंध में उठे विवादों को उस न्यायालय के पास उसकी सम्मति जानने के लिए भेज सके। इसके अंतर्गत प्रमुख रूप से 1947 और 1950 के बीच हुए भारत सरकार और देशी रियासतों के समझौते आते हैं। ऐसे विवादों में न्यायालय के लिए परामर्श देना अनिवार्य है और न्यायालय के परामर्श को स्वीकार या अस्वीकार करना राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है। अब तक राष्ट्रपति ने सर्वोच्च न्यायालय से केवल 10-12 परामर्श प्राप्त किया है, जिसमें केरल शिक्षा विधेयक उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रपति के चुनाव पर सर्वोच्च न्यायालय से मांगी गई सम्मति, 1978 में विशेष अदालत विधेयक और 1991 में कावेरी जल विवाद पर मांगी गई सम्मति अधिक महत्वपूर्ण है। अंतिम बार 2002 में अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के संबंध में परामर्श प्राप्त किया गया था। जनवरी 93 में राष्ट्रपति ने सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगा था कि विवादास्पद बाबरी मस्जिद से के पूर्व वहाँ कोई हिंदू मंदिर था या नहीं। सर्वोच्च न्यायालय ने अपने 24 अक्टूबर 94 के सर्वसम्मत ऐतिहासिक निर्णय में राष्ट्रपति द्वारा इस विषय में मांगे गए परामर्श का जवाब देने से इनकार कर दिया था। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा, इस प्रश्न का कानून या संविधान से कुछ लेना देना नहीं है, वरन इसका संबंध पूरी तरह तथ्यों से है। न्यायालय ने यह भी कहा कि राय मांगे जाने से किसी संवैधानिक उद्देश्य की पूर्ति नहीं होती। इस प्रकार अब यह स्पष्ट हो गया है कि किसी विशेष मामले में सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति को परामर्श देने से भी इनकार कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार मुकदमेबाजी को रोकने और उसे काफ़ी सीमा तक कम करने में सहायक होता है, लेकिन संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सलाहकारी भूमिका अदा करना पसंद नहीं किया गया। इस संबंध में भारत की व्यवस्था ब्रिटेन और कनाडा आदि देशों के अनुरूप है।